ठीक है, तो हम लोग ये वाला तो देख लिए थे यूक्लिड डिवीजन और ये इसका ये फुल फॉर्म वगैरह हो गया। ठीक है, अब देखो इसको पहले समझ लो। यहाँ पे हमको निकालना है सेवन, ट्वेंटी फोर और थर्टी नाइन का HCF, यानी कि पहले ऐसे निकालते थे, कैसे करते थे कि जो भी छोटा रहता था उसको यहाँ पे हम लिखते थे सेवन और ये ट्वेंटी फोर। ठीक है, अब इसको डिवाइड करते थे तो कितना है सेवन, कितनी बार जाएगा थ्री बार ना, तो ये कितना हुआ तुम्हारा ट्वेंटी वन, और ये कट गया, फोर माइनस वन कितना हुआ थ्री हो गया ना, तो यहाँ पे हम लोग थ्री लिखेंगे। अब ये रिमाइंडर जो बचता था, ठीक है, इस इससे क्या करते थे, इसको डिवाइड करेंगे, सेवन को डिवाइड करेंगे, यानी कि अब ये अब ये वाला डिवाइजर हो जाएगा और ये इसका डिवाइडेंड हो जाएगा सेवन। ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, यहाँ पे वन बचा, फिर से अब ये वन रिमाइंडर बचा है, इसको यहाँ पर रखो, वन थ्री जा थ्री, ये कट गया। अब इसका इन दोनों का जो फाइनली कट किया वो वन आया ना, अब इस वन से ये थर्टी नाइन को डिवाइड करोगे तो वो भी कट जाएगा। देखो वन से अगर थर्टी नाइन को डिवाइड करें तो वो भी थर्टी नाइन टाइम्स में मल्टी कट जाएगा ना। तो फाइनली इन तीनों को कट करने के लिए कौन कौन किया, वन ने किया, इसलिए हम कहते थे कि HCF कितना होगा इसका, वन होगा। लेकिन इसमें थोड़ा सा हट के करना है हमको कि ये सारा चीज होगा और इस वाले मेथड से, वो जो हम लगाते तब हमको मेथड नहीं पता था ना इस मेथड से Euclid Division Method ही है, लेमा है, लेकिन उसके पहले क्या था कि हम लोग डायरेक्ट लगा देते थे, अब थोड़ा सा यही प्रोसेस करके लगाना है। देखो कैसे होगा, जैसे मान लो एक मेरे पास एक एग्जांपल ले लेता हूँ फोर्टीन और वन हंड्रेड सेवनटीन का। ठीक है, देखो तुमसे पूछेगा फोर्टीन एंड वन वन सेवन का क्या करना है तुमको, HCF बताना है। HCF बताना है किस मेथड से, इसी वाले मेथड से, Euclid Division Lemma वाले से ही तुमको HCF बताना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, इस फोर्टीन को फोर्टीन से डिवाइड करेंगे ना वन वन सेवन को। ठीक है, तो फोर्टीन से अगर वन वन सेवन को डिवाइड करेंगे तो बताओ कितनी बार जाएगा, कितनी बार ये जाएगा बताओ। देखो अगर दो भाई इलेवन है, फोर्टी नाइन जा कितना होता है बताओ, फोर्टी नाइन जा वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी एट बार में लेके जाओ ना, वो ज्यादा हो जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, तो फोर्टीन एट जा कितना होता है बताओ, ये हो गया फोर्टीन एट जा वन हंड्रेड ट्वेल्व। अब इसको क्या करोगे, घटाओगे तो ये क्या होगा, सेवन माइनस टू फाइव हो गया और ये कट गया। ठीक है, ये दोनों कट गए। अब देखो ये फाइव यहाँ पे तुम्हारा रिमाइंडर बचा ना, अब फिर फाइव, तो अभी जैसे ये हुआ है यहाँ पे तुरंत इसको लिखना पड़ेगा, ये स्टेटमेंट अब लिखना है इसका, इसका HCF निकालने के लिए। लिखोगे बाई Euclid Division Lemma, ठीक है, मेथड, बस इतना ही लिखना पड़ेगा, by Euclid division lemma method. अब Euclid Division Lemma method क्या है, अभी जस्ट मैंने बताया कि जो ये 170 यानी कि डिवाइडेंड जो होगा ना, वो डिवाइजर इंटू कोसेंट और जो रिमाइंडर आएगा उसको जोड़ के बराबर होगा, ये बोला था ना हमने। तो ये क्या होगा, 117 यहाँ लिखोगे, बराबर क्या होगा, 14 into eight, fourteen into eight plus remainder यहाँ पे क्या है, 5 है, तो यहाँ पे हम 5 यहाँ पे ऐड कर देंगे, समझ रहे हो, यही चीज हम वहां पे बताए थे। तो अब तब तक हम ये प्रोसेस करते रहेंगे जब तक उसका रिमाइंडर जीरो ना आ जाए, जब तक जीरो ना आ जाए तब तक ये प्रोसेस हम करेंगे। अब देखो अभी तो जीरो नहीं आया है, तो फिर हम लोग क्या करते हैं, इसी फाइव को ऐसे कर देते हैं, ये फोर्टीन यहाँ पे लिख देते हैं, ये करते हैं ना। अब फिर से डिवाइड करेंगे तो कितनी बार जाएगा, फाइव टू जा, ठीक है, तो यहाँ पे फाइव टू जा टेन हुआ और यहाँ पे आया कितना, फोर। तो अब देखो ये वाला हिस्सा यहाँ से कोई मतलब नहीं है, अब अभी हमको यहाँ से देखना है, तो फिर से हम लिखेंगे again, again Euclid division lemma method, समझ रहे हो, ये फिर से चलेगा। तो फिर क्या लिखोगे, ये जो बीच वाला फोर्टीन दिख रहा है ना, ये यहाँ होगा डिवाइडेंड बराबर five into two, five into two plus remainder क्या है यहाँ पे, फोर है, यहाँ पे लिखेंगे। अभी भी देखो पूरा यहाँ रिमाइंडर जीरो नहीं है, इसका मतलब और आगे कटेगा। तो फिर हम क्या करेंगे, इस फोर से इस फाइव को डिवाइड कर देंगे, तो फोर वन जा फोर, फाइव माइनस फोर कितना हुआ, वन आया ना। तो अब हमको इतना लेना है इसके नीचे वाला, तो यहाँ पे फिर से लिखेंगे again Euclid division lemma method, ठीक है। अब यहाँ पे फाइव बराबर क्या हो जाएगा, फोर इंटू वन, देखो four into one plus remainder भी क्या है तुम्हारा, वन है, समझे पहले। तो फाइव बराबर क्या हो जाएगा, फोर इंटू वन और रिमाइंडर भी वन हो जाएगा। अब तुम बताओ यहाँ पे एक और चीज देखोगे, अभी तो वन रिमाइंडर बच रहा है ना, वन रिमाइंडर बच रहा है, हमको जीरो लेके आना है, तो फोर यहाँ पे करोगे तो वन फोर जा फोर, अब जीरो आ गया ना, यानी कटेगा मतलब जीरो आ गया। तो फाइनली तुम्हारा क्या हुआ, फिर लिखोगे again Euclid division lemma method, four equal to क्या, one into four, one into four plus remainder यहाँ पे जीरो। अब रिमाइंडर जीरो आ गया, तो अब फाइनली हमारा HCF लिखना रहेगा, तो क्या लिखोगे, देखो HCF किसका, इसका और इसका, ऐसे लिखना है fourteen into comma one one seven, यानी इन दोनों का HCF क्या होगा। तो फाइनली कौन इसको डिवाइड किया, वन ना, इन दोनों का HCF क्या होगा तुम्हारा, वन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया। तो यही तुमको करना है कि HCF, ये ही Euclid Division Lemma method है, ठीक है ना। अब देखो थोड़ा सा और हम समझते हैं, क्योंकि ये वाला तो सब लोग कर लेंगे क्योंकि डिवाइड करने वाला ही है, प्रूविंग वाला हम नहीं बता पाए थे, यही ना जी। तो प्रूविंग वाले में देखेंगे। उससे पहले अगर मान लो हम क्या करते हैं, ए को बी से हम डिवाइड करते हैं, सोचो वही चीज है लेकिन हम इस तरह से देखेंगे। अगर मान लो बी से ए को हम बी से डिवाइड करते हैं तो जो हमारा क्वोशेंट आता है वो क्यू आता है और जो रिमाइंडर आता है वो आर आता है। देखो यही ना, बी से ए को डिवाइड कर रहे हैं, जो क्वोशेंट आएगा वो क्यू आएगा, रिमाइंडर क्या आएगा, आर आएगा। तो ऐसे केस में क्या होता है, तुमको पता है वो वाला फार्मूला भी जस्ट लिखा था कि ये वाला होता है डिवाइडेंड, ये डिवाइजर होता है, ये क्वोशेंट होता है और ये रिमाइंडर होता है, होता है ना। तो हम पढ़े थे अभी dividend equal to divisor into quotient plus remainder, यही ना। एंड इसके हिसाब से जो बनेगा क्या हो जाएगा, ए बराबर, देखो ध्यान से यहाँ पे ए बराबर क्या हो जाएगा, बी इंटू क्यू, बताओ बी क्यू प्लस रिमाइंडर उसमें ऐड होगा नहीं, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, यहाँ तक समझे कि नहीं, क्योंकि इसी पे कॉन्सेप्ट के तुम्हारा जो प्रूविंग वाला है वो लगेगा, समझ रहे हो? ए बराबर बी क्यू प्लस आर हुआ। अब ये डिपेंड कर रहा है आर क्या होगा, समझ रहे हो, आर क्या होगा, तो आर हमेशा जो है डिवाइजर से छोटा होगा, ये समझ लेना। यानी कि ऐसे मैं लिख दूं यहाँ पे कि आर जो है क्या होगा, ठीक है, छोटा होगा, बराबर भी हो सकता है, ठीक है, छोटा होगा या बराबर होगा, लेकिन अधिकतर छोटा ही होता है, छोटा लिखो। Are is less than किससे, बी से। देखो लेस देन का मतलब ये छोट, देखो ये पतला वाला इधर की तरफ है ना, तो आर जो है छोटा है बी से, यानी कि हमेशा जो है रिमाइंडर जो है क्या होगा, स्मॉल होगा किससे, ये बी क्या है, डिवाइजर है ना, तो डिवाइजर से हमेशा छोटा होगा। एक एग्जांपल देखो, अभी जस्ट देखो, अभी हमने देखा कि यहाँ पे इसमें 14 वाले में आ जाओ, 14 था ना ये, तो 14 ये डिवाइजर था, इसका रिमाइंडर कितना आया, 5 आया था। जब 5 डिवाइजर था तो इसका रिमाइंडर 4 आया था, जब 4 यहाँ डिवाइजर हो गया इसका रिमाइंडर 1 आया, और जब 1 डिवाइजर हो गया तो इसका रिमाइंडर 0 आया। तो हर केस में क्या होगा, डिवाइजर बड़ा होगा और रिमाइंडर क्या होगा तुम्हारा, छोटा होगा, ठीक है ना। तो अभी ये वाला देखो, इस, इसमें कोई दिक्कत नहीं, प्रूविंग वाला छूटा था ना, ये वाला हो जाएगा ना इस टाइप का। जैसे मान लो फैक्टराइजेशन करके वो ऐसे डिवाइड करके तुम्हारे दिया होगा बुक में, ऐसे निकाल लोगे ना, नहीं बताओ, कोई दिक्कत नहीं। एक और बता दें, एक दो और बता दें, बताओ, देख लो। मेन इसमें प्रूविंग वाला जैसे छूट गया था और जो लोग नए आए उन, उन उनके लिए थोड़ा सा दिक्कत था, तो देख लेते हैं, ठीक है। जैसे मान लो एक दिया हुआ है हमारा, छोटा कोई डिजिट लेते, काफी बड़ा बड़ा है यहाँ पे, 612 और 314, ठीक है, 612 एंड 314।
ठीक है, one one three one four, one three one four. अब बताओ इसका HCF निकालना है इसी मेथड से, समझ रहे हो? तो सबसे पहले क्या करोगे, अगर हमको HCF निकालना है तो हमको डिवाइड तो करना पड़ेगा ना। सिक्स वन टू को जल्दी से बताओ ये कितनी बार, कितने टाइम्स में कटेगा ये, दो बार में ना। तो यहाँ पे दो लिखोगे कितनी बार, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व हुआ, ये जीरो हुआ, ये नाइन हुआ, यही ना बचा, नाइन्टी बचा ना। तो यहाँ पे जब ऐसे डिवाइड हो जाए, जैसे एक स्टेप करो उसके बाद लिख दो, तो एक स्टेप लिखने के बाद यहाँ लिखोगे ना by Euclid division lemma method, इतना लिखना पड़ेगा। तो Euclid Division Lemma method का ये था कि जो कोस ये डिवाइजर डिवाइडेंड है, डिवाइडेंड यहाँ पे क्या है वन थ्री वन फोर, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे वन थ्री वन फोर बराबर क्या हो जाएगा, डिवाइजर इंटू कोसेंट, यानी कि six one two, six one two into two plus remainder क्या है यहाँ पे नाइनटी। बताओ यहाँ तक समझ में आया कि नहीं? बस वही लिखना है और कुछ नहीं करना है। अब बताओ इस 90 को हम ऐसे कर लेंगे, ये सिक्स वन टू को यहाँ पे करेंगे, तो इसका बताओ क्या होगा, कितनी टाइम्स में जाएगा, दो बार, छह बार, सिक्स टाइम्स में जाएगा ना, जीरो, ये फिफ्टी फोर, तो ये दो हुआ और ग्यारह में से चार जाए कितना, सात, सेवेंटी टू आया। तो यहाँ पे लिखोगे अगेन, ठीक है, Euclid Division Lemma method, ठीक है, फिर से दोबारा हमने लिख दिया। तो अब हमको इसको नहीं ध्यान देना है, देखो यहाँ से हमें ऐसे ऐसे कर देना। अब हम जो गोला बनाए यानी सर्कल बनाए उसको हमको ध्यान नहीं देना है, हमको अब इसको देना है। तो यहाँ पे डिवाइडेंड क्या हुआ, छह सौ बारह हुआ, तो यहाँ लिखेंगे सिक्स वन टू बराबर क्या, ninety into six, ninety into six plus remainder यहाँ पे क्या है सेवेंटी टू, यहाँ पे सेवेंटी टू लिख दो। अभी भी देखो तुम्हारा रिमाइंडर जीरो नहीं आ रहा है, तो फिर अब इसको क्या करोगे, ऐसे बना लोगे और नाइन्टी यहाँ पे, बताओ कितनी बार जाएगा, वन बार ना, यहाँ पे लिखोगे टेन माइनस टू एट हुआ और यहाँ पे कितना एक हुआ। अब हमको इसको ध्यान नहीं देना है, अब इसको देखो तो इसके हिसाब से फिर से लिखोगे अगेन, बहुत आसान है ये, नाइन्टी इक्वल टू क्या seventy two into one plus eighteen हो गया। अब कहोगे सर एटीन से हम डिवाइड करेंगे इसको सेवेंटी टू को, तो फोर टाइम्स में तो ये तो कट जाएगा, सेवेंटी टू कट गया ना, यानी रिमाइंडर जीरो आया। तो यहाँ पे लिखोगे again Euclid division lemma method, ठीक है। तो 72 बराबर क्या हुआ, अठारह इंटू फोर प्लस जीरो, जीरो आ गया ना, कौन जीरो लेके आया, अठारह लेके आया। तो यहाँ पे लिखोगे फाइनली there four S C, ऐसे लिखोगे H C F, H C F किसका, six one two comma one three one four is equal to क्या, एटीन। यही तुम्हारा मेन ये है, मतलब इतना करने के बाद जो है ये वाला लिख देना ऐसे करके, तो तुम्हारा आ जाएगा पूरा, समझ गए।
ठीक है। अब देखो इसमें हम अभी सीखेंगे ना, ये वाला तो कर लोगे तुम लोग, नॉर्मल बड़ा से बड़ा रहेगा तब भी तुमको क्या करना है, डिवाइड करके ऐसे ही करना पड़ेगा, ठीक है। अब मेन तुमको समझना है कि जैसे इसमें कुछ प्रूविंग वाले दिए गए हैं तो कैसे प्रूव करेंगे उसको समझ लेना है। तो देख लो प्रूविंग वाले में क्या है, चलो मिटा दे इसको ना। देखो प्रूविंग में दिया है सो that every, ये समझना है तुमको, सो that एक प्रूविंग क्वेश्चन जरूर आता है, मतलब जब भी आएगा इससे तो एक प्रूविंग वाला आएगा। So that every positive even integer, so that every positive even integer is of the form form of 2m and the every positive odd integer, every positive odd integer is of the form 2m plus 1, 2m plus 1, where m is some integer, some positive integer, where m is some positive integer. देखो ये समझना है तुमको का, ऐसे ही करके क्वेश्चन है, कोई जरूरी नहीं कि यहाँ पे तुम्हारा टू एम या कुछ भी बोल दे, समझ रहे हो। तो इसको कैसे करना है देखो सॉल्यूशन में ये बोल रहा है कि so that every positive integer even integer, यानी कह रहा है कि जो इवन इंटीजर होंगे, इवन इंटीजर वो किसके जैसे होंगे, टू एम के जैसे। अभी बस हम रफली ऐसे समझा रहे हैं कि जो भी इवन इंटीजर होंगे वो कैसे होंगे, टू एम के टाइप के होंगे, और जो ऑड इंटीजर होंगे, समझ लो, समझ लो पहले, टू एम प्लस वन के जैसे होंगे। यही मेन तुमको प्रूव करके दिखाना है कि यानी कि जो इवन इंटीजर होंगे कैसे होंगे, टू एम के टाइप का होंगे, जो ऑड इंटीजर होंगे वो टू एम प्लस वन के टाइप का होंगे, ठीक है। तो कैसे हम प्रूव करेंगे ये समझना है तुमको, ये तो बस हम ऐसे लिख दिए हैं।
देखो तो हमको यहाँ पे मान लेना है कि जो n है हमारा, जो भी यहाँ यहाँ पे दिखा हुआ है, तो हम यहाँ पे देखेंगे two m two m plus one. इसके पहले हम देखे थे, देखो क्या था, a को हम b से डिवाइड करेंगे तो यहाँ क्वोशेंट q बचेगा और यहाँ पे r बचेगा। अभी यूक्लिड वाले में यही पढ़े हैं ना, तो Euclid Division Lemma के हिसाब से a बराबर क्या हो जाएगा, वी क्यू प्लस आर, ये होगा कि नहीं होगा, a बराबर बी क्यू प्लस आर, यहाँ तक समझ में कि नहीं है, ठीक है। ठीक ऐसे ही हमको ऐसा सेट करना है कि ये जो देखो दो आ रहा है कि नहीं आ रहा है, यहाँ पे टू एम आ रहा है, एम को बात छोड़ो, दो आ रहा है ना, यहाँ पे भी टू आ रहा है, तो एक काम करना है ऐसे यहाँ पे जहाँ ए लिखा हुआ है ना, यहाँ पे एक नहीं दो से डिवाइड कर रहा है, ये देखो, so that every positive even integer is in the form of two m and odd वाला टू एम प्लस वन होगा। मतलब ऐसे सेट करना यहाँ पे। अब सोचो ए के जगह पे ऐसे रहने दो, ए बराबर, अगर यहाँ पे बी के जगह पे हम टू रख दें और क्यू के जगह पे एम रख दें तो ऑटोमेटिक आ जाएगा नहीं आ जाएगा। आर तो अभी मैं सेट कर दूंगा, आर डिपेंड किस पे करेगा, इस पे ना। मतलब ऐसे सोच लो कि अगर हम दो को ऐसे डिवाइड कर रहे हैं ए से और यहाँ पे क्यू आ रहा है, रिमाइंडर are आ रहा है, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, टू क्यू प्लस आर हुआ कि नहीं हुआ, ए बराबर टू क्यू प्लस आर होगा ना, बोलो। और अगर क्यू के क्यू के जगह पे देखो, यानी कि अगर यहाँ पे टू रहेगा तो टू रखना है, थ्री रहेगा तो थ्री रखना है, समझ रहे हो, वो अलग अलग देगा। तो तुम इसके हिसाब से बताओ क्या होगा, ए बराबर टू क्यू प्लस आर होगा कि नहीं होगा। तो यहाँ पे वही हम यहाँ पे लिखेंगे कि ये ए क्या है, यहाँ पे लिखेंगे let a is a positive integer, समझ रहे हो, ए क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है। ए क्या है यहाँ पे, पॉजिटिव इंटीजर है, तो यूक्लिड के हिसाब से क्या होगा, ए बराबर two q plus r, r वहां पे रिमाइंडर है, क्यू क्वोशेंट है, तो बताओ ए बराबर क्या हो जाएगा, टू क्यू प्लस आर होगा कि नहीं होगा, होगा ना। इसके इक्वेशन नंबर फर्स्ट बनाना है तुमको, यहां तक समझे, ए बराबर टू क्यू प्लस आर बना दोगे। जैसे ए बराबर टू क्यू प्लस आर बनाओगे तो उनको हम एक बात बताए हैं कि हमेशा आर जो है दो से क्या होगा, बराबर भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, ये हमने बोला था ना। यानी कि यहाँ पे लेकिन क्या होगा, देखो ऐसे लिखना है, आर की जो वैल्यू होगी, ये समझना, ये पॉइंट यहाँ पे समझना, जो आर की वैल्यू होगी वो क्या होगा, जीरो के बराबर भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है।
ठीक है, लेकिन लेकिन क्या होगा, दो से बड़ा नहीं होगा। ये बताओ इससे बड़ा नहीं ना होगा। हम सुनो पहले इधर देख लो, ये आर की वैल्यू इससे बड़ा नहीं होगा, दो से बड़ा नहीं होगा, दो से छोटा हो सकता है, समझ रहे हो। वो छोटा कहाँ तक जाएगा, या तो वो जीरो के जीरो तक जा सकता है, जीरो भी हो सकता है, लेकिन इससे बड़ा नहीं होगा। तो इसके लिए ऐसे लिखेंगे ये दो, यानी इसका क्या मतलब है, ये देखो छोटा है ना, यानी दो से छोटा है, जीरो के बराबर भी हो सकता है, जीरो के बड़ा भी हो सकता है। यानी फाइनली हम क्या लिख सकते हैं, समझो पहले। फाइनली अगर हम हमको आर की वैल्यू अगर लिखना है यहाँ पे, तो आर बराबर क्या होगा बताओ, जीरो हो सकता है, होगा ना, क्योंकि जीरो के बराबर है। फिर वन हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। दो से छोटा मतलब दो नहीं होगा, देखो यहाँ पे दो से छोटा है तो दो नहीं होगा उसमें, ठीक है। तो ये बिल्कुल यानी आर की वैल्यू जीरो हो सकती है और वन हो सकती है। इसी यही पॉइंट मेन है तुमको देखने के लिए, यहाँ समझ लो पहले आर की वैल्यू क्या होगी, ऐसे आर की वैल्यू जीरो हो सकती है या वन हो सकती है, इससे दो नहीं हो सकते, उससे छोटा हो सकते, ठीक है। अच्छा देखो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे इस इक्वेशन में, देखो दो केस बनाएंगे, दो केस, क्योंकि एक केस हमारा ऑड एक इवन के लिए रहेगा, एक एक केस प्रूव करने के लिए ऑड के लिए। तो मान लो यहाँ पे हम क्या लिखें, केस फर्स्ट लिखें, सोचो तो केस फर्स्ट में क्या करेंगे, इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन में जहां Q है वहां पे m put करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे putting Q equal to m। अब देखो Q जो, जो Q, Q भी क्या है, Q भी एक और एक पॉजिटिव इंटीजर है, जैसे A था वैसे ये भी है, तो Q के जगह पे m put करोगे और R के जगह पे पहले केस में जीरो पुट करोगे, तो बताओ R and R equal to zero, ठीक है। तो अब यहाँ पर रखोगे क्या हो जाएगा, A बराबर टू, और देखो Q के जगह पे m और प्लस जीरो, तो A बराबर क्या हुआ, टू एम आया कि नहीं आया। इधर देखो पहले A बराबर टू एम आया कि नहीं आया। अब देखो ये हम यहाँ पे जैसे ही टू एम आएगा तो हम यहाँ पे लिख देंगे in it is clear that, it is clear that, ये समझना है तुमको, क्लियर that, ठीक है, two m is a even positive integer. अब ये कहोगे कैसे आपने लिख दिया कि ये जो है इवन पॉजिटिव इंटीजर है, समझ रहे हो। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अपनी तरफ से चेक करके, वो लिखना नहीं है हमको बुक में, मतलब जब एग्जाम में आएगा तो ऐसे ही इतना ही लिखना है, लेकिन हम लोग चेक करेंगे कि आखिर में कैसे समझने के पर्पज से। अगर एम के जगह पे वन रखो तो टू वन टू होगा कि नहीं होगा, होगा ना। तो यानी कि एम के जगह पर अगर वन रखे तो टू वन टू हुआ, चलो दो रखो तो टू टू जा फोर हुआ, तीन रखो तो थ्री टू जा सिक्स हुआ, ऐसे ही एट होगा। तो बताओ ये सारे के सारे क्या आ रहे हैं, इवन आ रहे हैं ना। तो यही चीज हमको प्रूव करना है कि ये जो है, ये पहला केस में हमको प्रूव कर लिए कि ये जो क्या है एक इवन इंटीजर होगा। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखो जो दूसरा हमको प्रूव करना है केस नंबर सेकेंड में, देखो यहाँ पे ऐसे ही यहाँ पे क्या करना है हमको, एक केस सेकंड लेना है, केस सेकंड, ठीक है। अब केस सेकंड में देखो वही वाला है, अब यहाँ पे हमने जीरो रखा तो केस फर्स्ट आया। हम क्या करेंगे, वही चीज q बराबर m, अब r बराबर वन लेना है, समझ रहे हो। तो यहाँ पे लिखेंगे कि पुटिंग q बराबर m and r बराबर क्या वन इन इक्वेशन फर्स्ट। तो देखो क्या होगा, a बराबर क्या हो जाएगा, टू एम प्लस r के जगह क्या हो जाएगा वन, ठीक है। और यहाँ पे लिखने के बाद फिर ये स्टेटमेंट लिखोगे, it is clear that that two m plus one is a odd positive integer, इतना लिखोगे। ऑड पॉजिटिव इंटीजर, वही चेक कर लो यहाँ पे, क्यों, क्योंकि अगर वन रखोगे तो टू वन जा टू वन थ्री हुआ, बोलो जीरो रखोगे तो ये वन हुआ, वन थ्री, दो रखो तो दो दूनी चार एक पांच हुआ, एक तीन पांच सात ऐसे करके आएगा। तो यही चीज दिखाना था कि जो टू एम होगा वो किसके जैसे होगा, एक इवन पॉजिटिव इंटीजर होगा, और जो टू एम प्लस वन होगा वो कैसा होगा, ऑड पॉजिटिव इंटीजर होगा। ये चीज समझ लो। अभी इस पे एक क्वेश्चन और लगेगा, पहले यहाँ तक देखो ध्यान से, नोट करना है तो नोट को तुम्हारा वैसे ही मिटा दूं कि नोट करो, नोट करो। ऑड नहीं है, ऑड नहीं है इसमें, ठीक है, बस यही है any so that any positive integer is of the form of, यानी कि जो पॉजिटिव इंटीजर होगा वो या तो थ्री क्यू के टाइप का बनाना है तुमको, या थ्री क्यू प्लस वन या थ्री क्यू प्लस टू के टाइप का बनाना है, ठीक है, यही चीज तुमको प्रूव करना है, ठीक। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, देखो यहाँ पे लिख लेना है, या तो तुम ए के बराबर मान लो, जैसे कि यहाँ पे हमने ये वाला फार्मूला लिखा ना, ए बराबर ऐसे डिवाइड कर रहे थे ना, बी को ए से, और ये क्यू आ रहा था और यहाँ पे आर था, तो हम लिखते थे ना ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ठीक है। तो यहाँ पे हम मान लेंगे बी में मान लो कुछ भी मान लो, तो यहाँ पे मान लो कि हम बी लिखेंगे कि बी क्या है, एक पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है। Let B is a positive integer. देखो अगर बी भी मान सकते हो या एन भी मान सकते हो, उससे कोई मतलब नहीं है कि ये जो है क्या है, बी जो है यहाँ पे पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है। अब क्या होगा इसके हिसाब से देखो कि हम क्या कर रहे हैं कि हम डिवाइड कर रहे हैं, बी नहीं यहाँ पे ए लेना है, क्योंकि ए यहाँ पे है ना, इसी के तो बराबर लिखना है, a is a positive integer. अब क्या करोगे, यहाँ पे बी से ना डिवाइड कर किए तो क्यू क्वोशेंट आया, रिमाइंडर आ रहा है या, तो यहाँ पे लिखोगे ऑन डिवाइडिंग बाय थ्री, ये लिखना पड़ेगा तुमको, ऑन डिवाइडिंग बाय थ्री यहाँ पे लिखेंगे क्योंकि यहाँ तीन है। तो अगर मान लो यहाँ पे हम थ्री से डिवाइड करें, ऐसे ए रहे, सोचो अब यही केस बदलना हो इसी पे, देखो ए तो है यहाँ पे मैंने लिख दिया a is a positive integer. अब इसके हिसाब से हम बोले थे ना कि जो भी रहेगा यहाँ से उसको डिवाइड करना है, तो यहाँ पे लिखे लिखना पड़ेगा on dividing डिवाइडिंग बाय थ्री, हमने क्या किया यहाँ पे थ्री से डिवाइड किया, ठीक है। तो let Q be the quotient, देखो इसमें क्यू आ रहा है ना तो वहाँ क्यू ही रहने देना, यहाँ पे भी, यहाँ पे देखो थ्री से डिवाइड करना, on dividing by three let Q be the quotient, ठीक है।
तो पहले से ही था लिखना जरूरी नहीं है।
नहीं ये, ये लिखना पड़ेगा तुमको, मान रहे हो ना, लेट कर रहे हो ना तो लिखना पड़ेगा, इसके हिसाब से सेट कर रहे हो। ये मेन ये देखना है, ये तो अगर यहाँ पे पांच रहेगा तो यहाँ पे पांच लिखना है तुमको, ठीक है। अब कोई जरूरी नहीं है ए ही रखो, एन भी तुम्हारे बुक में जो है एन लेके लगाया है, मतलब एन बराबर ऐसे करके रखा है, तो उससे कोई मतलब नहीं। तो ये क्या हमने लिखा, ये तो हमने मान लिया ना, ये जो बीच वाला है वो कोई पॉजिटिव इंटीजर होगा। अब क्या कर रहा है, यहाँ पे थ्री है, इसके वजह से हमने कह, कह दिया कि ऑन डिवाइडिंग बाई थ्री, देखो थ्री से डिवाइड किया तो जो let Q be the quotient, यानी कि क्यू क्या वहां पे कोसेंट है, एंड, एंड अब यहाँ पे जो आर आएगा वो क्या होगा, रिमाइंडर होगा, and R be the remainder. बस इतना ही करना है, सब में अगर आएगा तो ये से लिखना पड़ेगा। हमने मान लिया कि हम अगर यहाँ से ऐसे करेंगे तो ये चीज आएगा। अब इसके हिसाब से तुरंत लिखोगे ना, कहोगे सर हमको पता है बाई Euclid Division Lemma के हिसाब से, बताओ अगर Euclid Division Lemma यहाँ पे लगाया जाए तो बताओ क्या होगा, ए बराबर थ्री क्यू प्लस आर होगा कि नहीं होगा, होगा ना। तो यहाँ पे लिखेंगे ए बराबर क्या, थ्री क्यू प्लस आर, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान। देखो ये चीज तुम चाहोगे तो डायरेक्ट भी लिख सकते हो, लेकिन ये चीज लिखना जरूरी है कि तुम किससे डिवाइड कर रहे हो, ठीक है। अगर यहाँ पे फाइव रहा तो ये लिखना पड़ेगा on dividing by five let Q be the quotient and R be the remainder, ठीक है। और इसके पहले वाले में एम आ रहा था ना, एम था ना, तो, तो हम लोग डायरेक्ट क्यू पे ही लिख के फिर बाद में पुट कर दिए थे। अगर उसको चाहे, मतलब अगर हम लोग चाहे होते तो डायरेक्ट भी लिख सकते थे। और dividing by two let M be the quotient, क्योंकि वहां पे एम आ रहा था, M be the quotient and R be the remainder, समझ रहे हो, ऐसे करना है। Euclid डिवीजन के हिसाब से ए बराबर थ्री क्यू प्लस आर है। हमने अभी जस्ट इसके पहले हम क्या हम बताएं कि ये जो आर आएगा वो थ्री से कैसा होगा, छोटा होगा ना, तो ये बिल्कुल याद रखना कि आर की वैल्यू क्या है वो चीज समझना है। तो देखो हमेशा आर यहाँ पे लिखोगे, आर लिखोगे, ये क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा या बराबर होगा। देखो R is less than or equal to zero, देखो R is less than or equal to zero and less than नहीं ग्रेटर है भाई, R is greater than or equal to zero, क्योंकि जीरो से बड़ा होगा या बराबर होगा, ठीक है। लेस देन किससे होगा, बताओ ये तीन है ना, यहाँ पे थ्री होगा, तो ये तुमको यहाँ लिखना है। यानी कि फाइनली अगर देखा जाए तो आर की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, ठीक है। देखो आर की वैल्यू बताओ क्या क्या हो सकती है, जीरो होगी, वन होगी, टू होगी, थ्री होगा क्या? थ्री नहीं होगा क्योंकि उससे तो छोटा दिखाना है। यानी कि आर की वैल्यू तीन केस आया, जीरो वन टू, ठीक है। यानी कि हमको तीन केस लेना है, केस फर्स्ट, केस सेकंड और केस थर्ड, वही ले जाकर पुट करना है। तो मान लो हम डायरेक्ट ही कर दे, केस अगर नहीं मानोगे तो उससे कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे आर के जगह पे क्या लिखोगे, जीरो एक बार पुट कर दो, पुट या putting r equal to zero, ठीक है, इन इक्वेशन फर्स्ट, इतना ही करना है तुमको। तो जैसे ही पुट करोगे यहाँ पे तो बताओ क्या होगा, ए बराबर थ्री क्यू प्लस जीरो, बताओ तो क्या होगा, ए बराबर थ्री क्यू आया कि नहीं आया, एक आ गया। ऐसे ही तुम क्या करोगे, अगर पुट करोगे आर की वैल्यू क्या वन, आर की वैल्यू क्या वन, तो क्या हो जाएगा, इस, इसमें पुट करो ए बराबर क्या हुआ थ्री क्यू प्लस वन आ गया। फिर ऐसे ही आर की वैल्यू टू पुट करोगे तो ए बराबर थ्री क्यू प्लस टू आ गया। तो यही तुमको दिखाना था। देखो कुल मिला जुला के सबसे मतलब थोड़ा सा कहाँ पे दिक्कत वो करना है, जो, जो भी एफर्ट करना है वो कहाँ पे होगा, वो सारा का सारा जो है ये इसको बनाने में होगा कि किससे डिवाइड कर रहा है वो। अगर मान लो हमारा पास ऐसे रहता five Q, five Q plus, ऐसे क्यू के जगह पे मान लो, अ, टी रखता, five T, five T plus two one या फाइव टी प्लस टू, समझ रहे हो। तो अब क्या करोगे, फिर वही लिखोगे कि ऑन डिवाइडिंग, देखो ऑन डिवाइडिंग बाई थ्री के जगह क्या हो जाएगा तुम्हारा फाइव हो जाएगा, एंड टी, टी को क्या मानोगे, कोसेंट मानोगे। देखो ये टी आ रहा है ना, तो वहां पे कोसेंट इसके जगह पे क्या होगा, क्यू के जगह पे टी होगा, and R with the remainder. और आर जो है हमेशा जो डिवाइजर होता है उससे छोटा होता है, यही तुमको दिखाना है, ठीक है।
बराबर भी हो सकता
बराबर भी हो सकता है डिवाइडर, उससे छोटा भी हो सकता है, बड़ा।
है।
हम्म
सर सॉल्यूशन समझ में आ गया क्वेश्चन क्या है ये?
क्वेश्चन मतलब ये है, देखो सो that मतलब दिखाना है तुमको कि कोई भी पॉजिटिव इंटीजर होगा, ठीक है, ये किसके टाइप का होगा, three Q, three Q plus one, three Q plus two for some integer Q. मैंने इसके टाइप का बनाना है, मतलब कोई भी इंटीजर अगर लोगे ना यहाँ पे, तो ऐसा कौन सा मेन इंटीजर होगा, मतलब हमको ये दिखाना है ये थ्री क्यू या थ्री क्यू प्लस टू और three Q, three Q plus one. मतलब कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे ये जो जा रहा है ना, ये, ये जो जा रहा है ना, ऐसा बनाना है कि कोई इंटीजर अगर आए तो इसके टाइप का बने। अगर मान लो हम यहाँ पे वन रखें, टू रखें, या इस पे आ जाओ वन रखे तो क्या हुआ, थ्री हुआ, दो रखोगे तो सिक्स हुआ, मतलब इसके टाइप का नंबर बनाना है तुमको। ये फॉर्मूला टाइप में चल रहा है ना तुम्हारा, ठीक है, ये देखो यहाँ पे कोई ऐसा पॉजिटिव इंटीजर बनाना है किसके हिसाब से, यूक्लिड के हिसाब से। हमको और चीज नहीं पढ़ाना है, हमको ये बोला है कि यूक्लिड के हिसाब से कोई ऐसा इंटीजर बनाओ कि जो इस ये ये चीज हो सके। तो हमने क्या किया, हम यूक्लिड के हिसाब से ने सेट किए इसको। तो देखो यही यूक्लिड के हिसाब से हमने सेट किया कि हाँ ऐसे होगा। अब आर की वैल्यू अगर ये ये चीज रखेंगे तो इसके टाइप का ये बन जाएगा। ये चीज है कहाँ पे, वो तो मैं हाँ
सर वो क्या S T S sir Q की वैल्यू टू होती सर तो तो इक्वेशन नहीं होता कि Q equal to three
हाँ नहीं हो पाता ना, तो इसीलिए तो नहीं दिया है ना वो। मतलब ये तुम्हारा डिजिट में नहीं प्रूफ करने के लिए पूछेगा ना ऐसे करके, वो इसीलिए उसके टाइप का बनाया है, क्योंकि हमेशा देखो बी ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ये देख रहे हो ना, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, तो ये अगर रहता ऐसा, मान लो हमको बी भी पता रहता, क्यू भी पता रहता, आर भी पता रहता, तो तब प्रूफ करने की क्या जरूरत पड़ती, इसके टाइप का दिखाना है तुमको, इसीलिए वो छोड़ दिया उसको, बस ये वाला दे दिया है। और क्यू तो रहना ही, क्यू और आर, आर तो डिपेंड करेगा इस पे, इसलिए बदलना है, ठीक है। अभी और देखेंगे हम लोग थोड़ा सा इसके अगला वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। चलो यहाँ पे देख लो, सुनो यहाँ पे कैसे हमको प्रूफ करना है इसको। देखो यहाँ पे ये लिखा हुआ है ना कि हमको ऐसा दिखाना है कि ये फोर क्यू प्लस वन और फोर क्यू प्लस थ्री के टाइप का है, क्यू इंटीजर के लिए क्या होगा, ये इस टाइप का होगा, ठीक है। तो फिर हमको यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, बात हेलो इधर देखो क्या है, ये देखो यहाँ पे फिर से हमको वही करना पड़ेगा ना। देखो ये फोर से डिवाइड करेंगे, क्वोशेंट क्यू आएगा, रिमाइंडर आर आएगा, ठीक है, हो गया ना, क्वोशेंट क्यू आ गया, रिमाइंडर आर आ गया ना। चलो अभी देखो हम लोग क्या यहाँ पे स्टार्टिंग में क्या लिखेंगे, let a is a positive integer. ध्यान से देखना ये स्टेटमेंट सब में सेम होगा। देखो ए क्या है, एक पॉजिटिव इंटीजर है। अब क्या कर, on dividing by four, on dividing by four Q be the quotient and R be the remainder, है ना। यहाँ पे लिखेंगे on dividing by four Q be the remainder, Q be the quotient and R be the remainder, ठीक है। यानी कि क्या होगा, क्वोशेंट होगा और आर जो है क्या होगा, रिमाइंडर होगा। यहां तक समझ में आया कि नहीं आया? अब देखो यहाँ पे क्या करना क्या है, अगर ऐसा होता है तो यूक्लिड के हिसाब से, यानी यूक्लिड के अनुसार क्या होगा, बाई यूक्लिड लेमा, ठीक है। अब देखो यूक्लिड लेमा के हिसाब से क्या होगा, ए, ए बराबर फोर क्यू प्लस आर होगा कि नहीं होगा, वही चीज यहाँ पे लिखना है, ए बराबर four Q plus R, equation number first, A बराबर फोर क्यू प्लस आर आया। यहां पे लिखना है तुमको कि जो आर होगा, ध्यान से देखो, वो ग्रेटर आर इक्वल टू होगा किसके, जीरो से, यानी आर की वैल्यू जीरो के बराबर भी हो सकती है, जीरो से बड़ा भी हो सकती है, लेकिन कहां से, छोटा होगा चार से। मैंने बोला था कि जो भी ये होगा उससे छोटा होगा, हो गया ना। अब देखो यहाँ पे, अब हम एक एक को पुट करेंगे, यानी फाइनली मेरे पास क्या आया, आर की वैल्यू जीरो वन टू थ्री, यही ना आएगा, आर की वैल्यू जीरो वन टू थ्री। अगर हम इसमें पुट करते हैं तो हम लोग क्या देखते हैं, देखो ए बराबर अगर जी, यहाँ पे आर की जगह जीरो रखो तो क्या होगा, फोर क्यू आया, वन रखो तो क्या आया, फोर क्यू प्लस वन आया, ठीक है। ए बराबर अगर ये आर की जगह दो रखो तो क्या हो जाएगा, फोर क्यू प्लस टू आया, और ए बराबर क्या हुआ, अगर तीन रखो तो क्या हुआ, फोर क्यू प्लस थ्री आया। यहां तक आया कि नहीं आया? जबकि क्या होगा, हमारे पास तो एक दो तीन चार चार वैल्यू आ रहे हैं, लेकिन मुझको क्या दिखाना है, फोर क्यू प्लस वन और फोर क्यू प्लस थ्री ना। इसका मतलब इस केस के लिए, इसके लिए किसके लिए बात कर रहा है, केवल ऑड इंटीजर की तो बात कर रहा है, ये इवन की तो बात ही नहीं कर रहा है। इसका मतलब कि ये जो फोर क्यू है ये नहीं होगा, ठीक है, और फोर क्यू प्लस टू ये नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये ऑड की केवल बात कर रहा है, इवन की बात नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा क्लियरली, ठीक है, यानी कि हमसे जिससे जो पूछेगा वही हमको चाहिए। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा clearly four Q and four Q plus one, four Q, four Q plus two, ये और ये है ना, ये दोनों four Q and four Q plus two both are even integer. हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं ना, बोथ आर इवन इंटीजर, ये दोनों के दोनों क्या है, इवन इंटीजर है, इवन इंटीजर। जब ये दोनों के दोनों इवन इंटीजर है तो हमसे तो इवन इंटीजर की बात नहीं किया है, ठीक है। अब वी हैव ऑड इंटीजर, यानी हमको क्या चाहिए, ऑड इंटीजर चाहिए ना। तो यहाँ पे हमको लिखना पड़ेगा कि देयरफॉर, ठीक है, हमको क्या चाहिए, ऑड चाहिए। तो ये फाइनली क्या होगा, four Q plus one and four Q plus three, ठीक है, four Q plus one and four Q plus three, ठीक है, ये क्या होगा, ऑड इंटीजर, ऑड इंटीजर, वो यहां पे लिखना both odd integer for some integer q, देखो हमको ये चीज नहीं लेना है क्योंकि आने के लिए तो इसके में ये ऑड वाला भी आ गया इवन वाला, लेकिन हमसे केवल केवल पूछा किसके लिए, ऑड के लिए। और इन चारों में से ऑड क्या मिल रहा है, एक फोर क्यू प्लस वन मिल रहा है और एक फोर क्यू प्लस थ्री मिल रहा है, इसीलिए इवन वाले को हमने यहाँ पे नॉट इक्वल टू दिखाया है, ठीक है। हाँ ये दिखा देना डायरेक्ट, और नहीं तो एक तरीका ये भी हो सकता है कि तुम उससे केवल आर की वैल्यू वन पुट कर दो और केवल थ्री पुट कर दो, यही कर दो, दोनों कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, समझ लो बात को, ठीक है। ये चीज हो जाएगा तुम्हारा। सुन लो यहाँ पे लिखा हुआ है, अभी हमको क्या देखना है, सुनो, ए थ्री को अब इससे ए को डिवाइड करेंगे क्वोशेंट क्यू आएगा, रिमाइंडर आ रहेगा, है ना। यानी कि फाइनली करना है, यहाँ पे लिखना है let a is a integer, is a positive integer. यहां तक तो जितना तुम लोग लिख रहे थे ना, अब से इससे पहले वाले क्वेश्चन वही लिखना है। ए क्या पॉजिटिव इंटीजर है, on dividing by three Q be the quotient and R be the remainder, ये लिखना है।
सर आप मत लिखिए
On dividing by three Q be the quotient and R be the remainder. यहां तक क्लियर हुआ, ये तो ठीक है। अब इसके हिसाब से बताओ क्या होगा, ए बराबर थ्री क्यू प्लस आर होगा कि नहीं? क्यों यहाँ पे ये लिख दूं यहाँ पे कि ये by Euclid division lemma, short में मैंने यहाँ लिख दिया, बाई Euclid Division Lemma के हिसाब से उसके देखेंगे तो ए बराबर थ्री क्यू प्लस आर आया। इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट बनाओगे, ये भी कहोगे कि सर हमको पता है कि आर जो होता है ना वो क्या होगा, छोटा होगा किससे, तीन से, और बड़ा या बराबर होगा किससे, जीरो से। ये जानते हो, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसमें करना क्या है, आर की जब ये वैल्यू आएगा तो तीन केसेस बनेंगे ना तुम्हारे। देखो आर की वैल्यू, आर की वैल्यू कितना हुआ, जीरो आया, वन आया और दो आया, यानी कि जीरो वन टू तुम्हारे ये तीन केसेस बनेंगे। तो सबसे पहले हम केस फर्स्ट लिखेंगे। केस फर्स्ट ध्यान से देखना, केस फर्स्ट में क्या था कि बताओ हम अगर जीरो रखें, इधर समझो, तो ए बराबर क्या हुआ, ए बराबर थ्री क्यू प्लस जीरो हुआ कि नहीं हुआ, तो ये क्या हो गया तुम्हारा थ्री क्यू हुआ, बताओ जीरो ऐड करेंगे तो वही होगा, यहां तक क्लियर ना। अब एक स्टेप आगे हमको जाना है, क्यों जाना है, क्योंकि वहां पे लिखा हुआ है so that square of any positive integer, माने अब इसका स्क्वायर करना है, मतलब हमने दिखा दिया कि ए बराबर थ्री क्यू है, तो ये दिखाओ कि इसका स्क्वायर जो है इसके टाइप का बनेगा कि नहीं बनेगा, थ्री एम के टाइप का बनेगा नहीं बनेगा। तो करना क्या है यहाँ पे, squaring on both side, Squaring on both side. अगर हम दोनों साइड स्क्वायर करें, यानी ए बराबर थ्री क्यू था तो इधर क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा, और थ्री क्यू का स्क्वायर यानी कि क्या हो जाएगा, नाइन क्यू स्क्वायर होगा कि नहीं होगा, बताओ। यहाँ तक क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, यानी ए बराबर और नाइन क्यू स्क्वायर हो गया कि नहीं होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जैसे ही नाइन क्यू स्क्वायर होगा, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं क्या, इधर थोड़ा सा ध्यान दोगे तो समझ में आ जाएगा कैसे लिखेंगे। थ्री को बाहर निकाल लो और अंदर क्या बचा, थ्री क्यू स्क्वायर बना कि नहीं बना। थ्री अगर हम कॉमन ले लें तो थ्री क्यू स्क्वायर बना कि नहीं बना, बना ना, बोलो क्यों, क्योंकि हमको थ्री एम के टाइप का बनाना है। तो यहाँ पे हम सीधे सीधे अगर डायरेक्ट हम लिख दें थ्री एम और यहाँ पे लिख देंगे where m equal to three Q square, बस ये हो गया थ्री एम के टाइप का, मतलब उसकी जगह पुट कर देना है बस इतना करके। तो बताओ हमारा एक थ्री एम के टाइप का बना कि नहीं बना, मतलब उसका स्क्वायर भी उसके टाइप का बन रहा है, ये चीज दिखाना है। अच्छा अब दूसरा देख लो यहाँ ध्यान से,
नाइन कॉमन नहीं ले सकते।
नाइन इसलिए कॉमन नहीं ले सकते थे क्योंकि हमको इसके टाइप का बनाना है। ये देखो, ये जिसके टाइप का बनाना रहेगा उतने उसी के हिसाब से कॉमन लेना तुम।
अगर नाइन एम रहता तो नाइन कॉमन ले लेते।
हाँ नाइन कॉमन लेते उसके टाइप का बनाते। अभी और क्वेश्चन है, जैसे इसके पहले भी उसका क्यूब भी उसके टाइप का बनाना है। हाँ बताओ,
सर एम को थ्री क्यू स्क्वायर के इक्वल कैसे ले लिए?
हम उसकी जगह कुछ भी ले सकते हैं भाई। जैसे हमारे पास अगर इसको, ये जो m है ना यहाँ पे, इसीलिए हम उसके हमको इसके टाइप का बनाना है ना कि एग्जैक्ट वो लेके आना है, उसके टाइप का बनाना है। तो बताओ हमारे पास उसके टाइप को बनाने के लिए थ्री बाहर करना पड़ेगा ना, जो बाकी का जो बचेगा वही तो एम होगा।
क्यू स्क्वायर की वैल्यू एम है।
क्या चीज,
क्यू स्क्वायर की वैल्यू एम, क्यू स्क्वायर एम बराबर।
नहीं नहीं, यहाँ पे दिखाओ ना, हमने यहाँ पे इसके टाइप का बनाया, थ्री एम के टाइप का हमको बनाना है, तो मेरे पास तो आया ना nine Q square, nine Q square आया। तो हम दिखा रहे कि अगर उसके टाइप का बनाना है तो हमको पहले थ्री कॉमन लेना पड़ेगा, थ्री कॉमन लेंगे थ्री क्यू स्क्वायर, इसका मतलब थ्री तो ठीक है, इसका मतलब ये यहाँ पे एम लिखेंगे ना, इसके जगह पे एम लिखेंगे ना, इसका मतलब जब इसके जगह पे एम लिखेंगे तो एम जो है किसके बराबर है, थ्री क्यू स्क्वायर के बराबर है, समझ रहे हो, एम जो है थ्री क्यू स्क्वायर के बराबर होगा। ये चीज यहाँ पे दिखाना। अब ये दिखाना है, अगला पॉइंट है तुम्हारा कि अगर मान लो हमने क्या, ये देखो थ्री एम प्लस वन आ रहा है ना, रिमाइंडर को ध्यान से देखो, ये वन आ रहा है, इसका मतलब वन को लेना है हमको, दो नहीं लेना है, क्योंकि हमको देखो ये यहाँ पे जीरो प्लस जीरो है तो जीरो लिखा नहीं है, इसके बाद जीरो लेना था और इसके बाद अब क्या करना है, वन लेना है। तो जो केस सेकेंड होगा वहां पे हमको यहाँ पे लेना है, केस सेकेंड में क्या है, इसके जगह पे वन लेना है, यानी कि अगर वन लिखोगे इसके जगह, बताओ आर के जगह पे वन, ये क्या था, ये वाला जो केस था आर बराबर किस पे था, जीरो पे था ना, इसके बराबर था आर बराबर वन, इसकी जगह पे क्या लिखेंगे हम, आर इक्वल टू क्या, वन। जैसे ही हम आर की जगह पे वन रखेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए बराबर three Q plus one. बताओ ये होगा कि नहीं होगा? इसके हिसाब से अगर पुट करेंगे तो a बराबर थ्री क्यू प्लस वन आया कि नहीं आया? अब फिर इसका भी हम होल स्क्वायर करेंगे और उसका होल स्क्वायर दिखाएँगे कि इसके टाइप का बनेगा। ये लिखा है ना, so that square of any positive integer is in the form of, मतलब इसका अगर जो भी आएगा उसका स्क्वायर करेंगे तो इसके टाइप का बनेगा, ये चीज हमको दिखाना है, ठीक है। तो बताओ अभी तो हमारा ये आया, आ गया थ्री क्यू प्लस वन, हमको इसका स्क्वायर करना है और स्क्वायर करके दिखाना है कि ये थ्री एम प्लस वन के टाइप का होगा। तो कर लो squaring on both side, squaring on both side. जैसे ही हम क्या करेंगे, इस दोनों साइड स्क्वायर करेंगे। बताओ इधर तो ए स्क्वायर, इधर कोई दिक्कत ही नहीं है। चलो इधर बताओ थ्री क्यू प्लस वन का होल स्क्वायर, ध्यान दो पहले, थ्री क्यू प्लस वन का होल स्क्वायर हुआ कि नहीं हुआ? अब इसका ए प्लस बी का होल स्क्वायर पता है ना तुम लोगों को?
Yes sir. A square plus B square plus
बताओ तुम, बताओ, उसको बताने दो पहले।
कौन बोला?
राजदीप बताओ तुम, बोलो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला बताओ।
प्लस बी का whole square, A square plus B square minus two A B.
hmm, बहुत तेज हो।
Square plus two B.
बताओ जी, तुम प्रीतम बताओ, बोलो बोलो बोलो।
A square plus B square plus two A.
तो माइनस कहाँ से तुम उसमें लेके चले आ रहे हो, ठीक है। तो इसके हिसाब से बताओ पहले का स्क्वायर इधर देखो, इधर देखो, तो थ्री का क्या होगा, नाइन होगा, क्यू स्क्वायर प्लस वन का square one plus two three six Q, हुआ कि नहीं हुआ? बताओ यहाँ तक कोई दिक्कत है? नहीं ना है? अच्छा एक चीज और बताओ तुम, देखो हम लोग जान ये चीज पढ़े होगे तुम लोग, हम लोग अपने हिसाब से सेट करने के लिए हम लोग एक सीक्वेंस में पढ़ते हैं, A square plus B square plus two A B, ये पढ़ते हैं ना। लेकिन जो रियल में फॉर्मूला है वो ये कहता है A square plus two A B plus B square, ये बोलता है ना। अगर वो करोगे चाहे ना करोगे तब भी ये वन को इधर करना है तुमको, अगर नहीं वही वाला फार्मूला लगाना चाहते हो तो क्या होगा, नाइन क्यू स्क्वायर बोलो प्लस टू थ्री जा सिक्स क्यू और प्लस बी स्क्वायर, यानी कि वन का स्क्वायर, उसके टाइप को बना दिए कि नहीं हो गया। अब बताओ ये एक बात बताओ, हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, इन दोनों को एक साथ लिख दे, उसको अलग कर दे। हाँ, अब इन दोनों में क्या हम कॉमन लेंगे, अब ये क्या कॉमन लेंगे अगर और भी मिलता है उस पर डिपेंड नहीं है, इसको देखना है कि हमारे पास बाहर तीन आना चाहिए, तो हम यहाँ पे थ्री कॉमन लेंगे, ठीक है। तो जैसे ही थ्री कॉमन लिए तो यहाँ पे क्या हुआ, थ्री क्यू स्क्वायर बचा प्लस टू क्यू और प्लस वन बचा कि नहीं बचा, बताओ यहाँ तक कोई डाउट है? अच्छा अब तुरंत हम लिख देंगे, यहाँ देख लो थ्री एम प्लस वन और यहाँ पे लिख देंगे where three Q square plus two Q बराबर एम, या ऐसे लिख दो एम बराबर Three Q square plus two Q. हमको उसके टाइप का बनाना था, बना कि नहीं बताओ? थ्री एम प्लस वन का टाइप का बन गया कि नहीं बन गया?
Yes sir.
ठीक है, तो वही चीज यहाँ पे दिखाना था कि ये भी इसका स्क्वायर भी उसके टाइप का बनेगा। यहाँ तक क्लियर हो?
ऐसे सॉल्व कर सकते हैं।
कैसे?
Nine Q square plus one और फिर थ्री को कॉमन लिख, थ्री को थ्री
यहाँ पे, यहाँ पे भी जोड़ करके आगे करना क्या?
ऐसे भी हम लिख सकते हैं।
ठीक है, कहने जो लगेगा ना ऐसे ही लगेगा, इसका स्क्वायर इस तरह से करके उसके बाद करना है।
थोड़ा लंबा चौड़ा बात ले जाओ।
लंबा चौड़ा प्रोसेस नहीं इतना तो करना पड़ेगा, ध्यान दोगे तो स्टेटमेंट ही तुम्हारा ये करके उतना करना पड़ेगा, समझ रहे हो? तो यहाँ पे फाइनली तुमको क्या दिखाना है, ये चीज तो दिखाना पड़ेगा ना कि जो इसका, अच्छा अगर मान लो आर बराबर वन रखा ना, इधर देखो, अब आर बराबर टू भी रखना है, मान लो अगर आर बराबर अगर हमको टू रख के चेक करना है तो वो भी क्या होगा, वो भी तुमको उसके टाइप का दिखाना है। तो हमको तो केवल यही दिखाना ना, थ्री एम और थ्री एम प्लस वन का टाइप का है, तो हम या चाहो तो यहाँ छोड़ दो, नहीं तो अगला जो स्टेप है वो भी आर बराबर टू पे भी दिखाना है, लेकिन उसमें तब वो काटना पड़ेगा ना, जैसे इसके पहले ऑड इवन वाला काट दिए थे तो वो यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो फाइनली यहाँ पे लिख देंगे कि हेंस, ये लिखना पड़ेगा, hence square of some any positive integer is in the form of three M plus three M and three M plus one, यानी ये वाला टर्म जो है यहाँ पे फाइनली हमको दिखा देना लिख करके, ठीक है, नोट कर लो।